नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में ओम नमः शिवाय या जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों आज मैं इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगी कि सावन के महीने में बेलपत्र तोड़ने के नियम क्या हैं, बेलपत्र को किस दिन तोड़ना चाहिए और बेलपत्र को शिवलिंग पर कैसे अर्पित करना चाहिए। ये संपूर्ण जानकारी मैं बेलपत्र के बारे में इस वीडियो में बताऊंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने gharelu khabar channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे इस gharelu khabar channel को सब्सक्राइब करेंगे। तो सावन का महीना चल रहा है और इस माह में पूजा करते समय शिवलिंग पर तरह-तरह की पूजन सामग्री चढ़ाई जाती है। इन सामग्रियों में बेलपत्र का विशेष स्थान है। बेलपत्र की महिमा इतनी ज़्यादा है, धन्य धान की कभी घर में कमी नहीं होती। यदि सावन सोमवार के दिन ग्यारह बेलपत्र लेकर उसे गंगाजल से साफ करके उस पर चंदन से ओम नमः शिवाय लिखकर भोले भंडारी पर अर्पित कर दें, इस उपाय से कुछ ही दिनों में आपकी झोली भरने लगेगी, आपके घर में धन्य धान की वृद्धि होने लगेगी। भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए बस चंदन, दूध, पानी और बेलपत्र ही काफ़ी है। इन चीज़ों को अगर सही तरह से शिव जी को अर्पित किया जाए तो भक्त की किसी भी कामना को भोलेनाथ पूरा कर देते हैं। भोलेनाथ की सबसे प्रिय चीज़ बेलपत्र है और इसको चढ़ाने से जुड़े कई नियम हैं। हालांकि इस पेड़ पर लगने वाला हर पत्ता शिव जी को अर्पित नहीं किया जाता है। बेलपत्र के बारे में हमारे पुराणों में कहा गया है, हमारे लिंग पुराण में इसको तोड़ने को लेकर बताया गया है कि इसे कभी भी सोमवार के दिन नहीं तोड़ना चाहिए। सोमवार के अलावा चतुर्थी, अष्टमी, नवमी, चतुर्दशी, अमावस्या, संक्रांति के दिन भी बेलपत्र तोड़ना सही नहीं माना जाता है। अगर किसी को भी सोमवार के दिन भगवान शिव को बेलपत्र अर्पित करना हो तो वो रविवार के दिन इसे तोड़ सकते हैं, क्योंकि ये कभी भी बासी नहीं होते। दरअसल ऐसा माना जाता है कि बेलपत्र काफ़ी पवित्र होता है और ये हमेशा पूजा में इस्तेमाल किया जा सकता है। इतना ही नहीं, ये भी लिखा गया है कि इसको एक बार प्रयोग करने के बाद इसे धोकर बार-बार हम प्रयोग कर सकते हैं। केवल तीन पत्ते वाले ही बेलपत्र चढ़ाना चाहिए। पूजा के दौरान बेल के पेड़ के केवल उन्हीं पत्तों को चढ़ाया जाता है जिसमें तीन पत्तियां हों। इससे कम पत्ते वाले बेलपत्र भगवान को अर्पित नहीं किए जाते हैं। और एक मान्यता है कि बेलपत्र तोड़ते समय पत्तियां बिल्कुल भी फ्रेश होनी चाहिए। जो भगवान को चढ़ाने के लिए हम बेलपत्र लेते हैं उसमें किसी तरह का छेद, कटा फटा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल साफ सुथरा और फ्रेश पत्तियां होनी चाहिए। दोस्तों, शिव जी को बेलपत्र अर्पित करते समय बेलपत्र की चिक बेलपत्र चिकनी सतह की तरफ से चढ़ाना चाहिए। चिकनी सतह शिवलिंग को टच करे।
बेलपत्र पर चंदन से अगर शिव जी का नाम लिखा जाए और फिर इन्हें शिवलिंग पर अर्पित किया जाए तो ऐसा करने से कोई भी मनोकामना पूरी हो जाती है। भगवान शिव को बेलपत्र चढ़ाने से जुड़ी बात कलिका कालिका पुराण में लिखी गई है, जिसके अनुसार शिवलिंग पर जब ये पत्ते चढ़ाए जाए तो उनको केवल सीधे हाथ की अनामिका यानी रिंग फिंगर और अंगूठे से ही पकड़ना चाहिए और भगवान को चढ़ाना चाहिए। इसी तर, इसी तरह से शिवलिंग पर चढ़े हुए इन पत्तों को हटाने के लिए केवल सीधे हाथ की अंगूठे और तर्जनी यानी अंगूठे के पास वाली उंगली का ही प्रयोग करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी मेरी बेलपत्र से जुड़ी बातें, बेलपत्र से चढ़ाने और तोड़ने से लेकर के सारे नियम। आशा करती हूँ वीडियो आपको बहुत बहुत पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे इस gharelu khabar channel को सब्सक्राइब करें। Thanks.